Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Gati limited की ओर से सितंबर क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है और गाइस इसी कंपनी का नाम बदल के ऑल कार्गो gati limited कर दिया गया है। जो हम हम चलते कंपनी के कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को पहले कवर करेंगे, जो कि guys second quarter half year ended दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है। लैक्स में नंबर्स है। इनकम में 445 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 428 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 442.6 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 451 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 432 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 435.9 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो इंक्रीज है बहुत ज़्यादा, इसके कारण प्रॉफिट में गिरावट है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा, इसके कारण प्रॉफिट में गिरावट है। और सितंबर 22 क्वार्टर में 3.3 करोड़ का एक्सेप्शनल आइटम्स में गेन हुआ था, जिसका प्रॉफिट इंक्रीज हुआ था। लेकिन इस बार लॉसेस है 5.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 3.9 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 9.9 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में बहुत बड़ी फॉल है, लेकिन नेट प्रॉफिट है कंपनी का, प्रॉफिट लॉस है 3.7 करोड़ का लॉस है पिछले क्वार्टर में 2.7 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 7.6 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में गिरावट देखने को मिला है। EPS minus zero point one five rupees का quarter on quarter year on year दोनों में डिक्रीज करती हुई नजर आ रही है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट कंसोलिडेटेड बेसिस पर बहुत ही वीक रिजल्ट पेश किया है। सिर्फ इनकम में तेजी है लेकिन एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा होने का लॉसेस इंक्रीज किया है। अगर हम सेगमेंट वाइज रेवेन्यू की बात करें तो express distribution and supply chain, fuel station और अदर्स, इन तीनों से रेवेन्यू जनरेट कर रहा है। रेवेन्यू में अच्छी ग्रोथ है बट एक्सपेंसेस ज़्यादा होने के कारण लॉसेस इंक्रीज किया है। वहीं अगर हम इसके स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेगा इस तो इनकम है 59.2 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 61.6 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 67.7 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल है। एक्सपेंसेस 56.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 60.4 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 67 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year के एक्सपेंसेस भी डाउन है बहुत ज़्यादा, इसका प्रॉफिट इंप्रूव हुआ। ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 2.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1.1 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 1.5 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। टैक्सेस पे नहीं करना पड़ा इसलिए इतना ही प्रॉफिट भी है। EPS zero point one nine rupees का quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। तो गाइस देखिए कंपनी का कंसोलिडेटेड में इनकम में तेजी हो रहा है लेकिन एक्सपेंसेस ज़्यादा होने के कारण लॉसेस देखने को मिला, प्रॉफिट में गिरावट है। लेकिन स्टैंडर्ड में इनकम में गिरावट है लेकिन एक्सपेंसेस कम होने के कारण प्रॉफिट में इंक्रीज किया, इसलिए कंपनी एवरेज रिजल्ट पेश किया। तो हम लोग वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.